गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है तीस जनवरी 2019 और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आज के करंट अफेयर का। आज के करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे डिटेल में इस वीडियो में, तो वीडियो को ध्यान से देखें। अगर चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियो आप तक पहुंच सकें। और इन क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो इन क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल। तो वीडियो को ध्यान से देखें और लास्ट तक देखें। वीडियो के लास्ट में पूछे गए क्वेश्चन का करेक्ट आंसर वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें किसी भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप में, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियो डेली करंट अफेयर के सबसे पहले आप तक पहुंच सके, और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर किसी भी क्वेश्चन से कोई भी प्रॉब्लम हो या वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, या अपनी प्रॉब्लम मेरे व्हाट्सअप नंबर के थ्रू शेयर कर सकते हो। अपनी प्रॉब्लम यही है व्हाट्सअप नंबर। तो शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में हज पर जीएसटी 18% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है? तो ये किया गया है पाँच प्रतिशत। तो अभी हाल ही में हज पर जो जीएसटी था वो 18% से घटाकर पाँच परसेंट कर दिया गया है। हमारे वर्तमान अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री है मुख्तार अब्बास नकवी, यही है मुख्तार अब्बास नकवी, और इन्होंने ही ये घोषणा की है कि हज पर अब जीएसटी 18% से घटाकर पाँच प्रतिशत कर दी गई है। अब ये पाँच परसेंट कर दी गई है, तो इससे क्या फ़ायदा होगा? तो इससे इससे हज पर जाना पहले से थोड़ा सस्ता हो जाएगा। तो ये हुई है पाँच परसेंट। अब ये इसमें एक और इम्पोर्टेंट टर्म है जीएसटी। जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है? Good and service tax, good and service tax. और भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था? एक जुलाई 2017 को हुआ था भारत में जीएसटी लागू। और भारत में जीएसटी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो असम था पहला राज्य, लेकिन घोषणा करने वाला तेलंगाना था पहला राज्य। तो कंफ्यूज नहीं होना है। असम में, असम ने लागू किया था सबसे पहले जीएसटी भारत में। और बात करें विश्व की, तो विश्व में फ्रांस ने, विश्व में फ्रांस ने जीएसटी लागू किया था उन्नीस सौ चौवन में। कब किया था? उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस में सबसे पहले जीएसटी लागू किया गया था। और भारत में जीएसटी दिवस एक जुलाई 2017 को मन, एक जुलाई को मनाया जाता है जीएसटी दिवस। और संविधान के अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में जीएसटी का जिक्र है। भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में संविधान का जिक्र है, इस जीएसटी का जिक्र है, तो ये भी याद रखना है। तो हाल ही में हज पर जीएसटी 18% से घटाकर पाँच प्रतिशत कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में सबसे कम उम्र में अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने रोहित पुडेल। ये नेपाल के प्लेयर हैं रोहित पुडेल और अभी ये सबसे कम उम्र में अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं। इन्होंने 16 साल और 146 दिन में ये अर्धशतक लगाए हैं। 16 साल और 146 दिन की उम्र में ये अर्धशतक लगाए हैं। इनसे पहले सचिन तेंदुलकर ने लगाया था सबसे कम उम्र में, सचिन तेंदुलकर ने लगाया था 16 साल 213 दिन। अब रोहित पुडेल बन गए जिन्होंने 16 साल 146 दिन की उम्र में लगाया है इन्होंने अर्धशतक, और ये नेपाल के हैं रोहित पुडेल। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू सिविल जज कौन नियुक्त हुई है? तो ये हुई है सुमन कुमारी। तो हाल ही में सुमन कुमारी पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू महिला हिंदू सिविल जज नियुक्त हुई है। यही है सुमन कुमारी और ये पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू सिविल जज नियुक्त हुई है। और बात करें पाकिस्तान का पहला, जो पाकिस्तान का पहला पुरुष हिंदू सिविल जज कौन नियुक्त हुए थे? तो वह नियुक्त हुए थे राणा भगवान दास 2005 में बने थे पाकिस्तान के पुरुष हिंदू सिविल जज। और ये महिला हिंदू सिविल जज बनी है सुमन कुमारी। तो option B is correct, Suman Kumari. अब ये बनाई पाकिस्तान की, तो मैप में देखते हैं पाकिस्तान को। ये रहा मैप में पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद। पाकिस्तान के मुख्य प्राइम मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। तो इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिल जाती है। तो हाल ही में पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू सिविल जज बनी सुमन कुमारी। और बात करें पुरुष की तो राणा भगवान दास। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में विश्व का दूसरे सबसे बड़ा क्रूड स्टील निर्माता कौन बना है? तो ये बना है अपना देश भारत। तो हाल ही में अपना देश भारत जापान को पीछे छोड़ते हुए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्रूड स्टील निर्माता बना है। भारत बना है दूसरा, तो इसमें पहला कौन है? तो पहला है चीन और दूसरा भारत बन गया है, इन्होंने जापान को पीछे छोड़ा है और तीसरा है जापान। तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्रूड स्टील निर्माता बना है भारत और पहला है जापान। तो टॉप पे है जापान, टॉप पे चाइना और सेकंड पे भारत और थर्ड पे जापान है। तो विश्व का दूसरे सबसे बड़ा क्रूड स्टील निर्माता बनाए भारत और पहला है चाइना। तो ये भी याद रखना है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने जीवन संपर्क परियोजना की घोषणा की है? तो ये की है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। तो हाल ही में उड़ीसा के मुख्यमंत्री है नवीन पटनायक और इन्होंने जीवन संपर्क परियोजना शुरू की है। अब इसमें होगा क्या, जो कमजोर आदिवासी हैं, जो कमजोर आदिवासी समूहों के बीच में जो गवर्नमेंट की योजना होती है उनको पहुंचाने के लिए ये जीवन संपर्क परियोजना की घोषणा की है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने। तो जो कमजोर आदिवासी समूहों के बीच में जो गवर्नमेंट की योजनाएं होती हैं उनको पहुंचाने के लिए ये जीवन संपर्क योजना परियोजना है और इसको शुरू किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। अब ये किया है उड़ीसा ने, तो मैप में देखते हैं उड़ीसा को। ये रहा मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर और उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और गवर्नर हैं गणेशी लाल। और उड़ीसा में भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील भी है चिल्का झील। और उड़ीसा में व्हीलर द्वीप है, उस पर अग्निफायर मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था और व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया था। तो ये किए उड़ीसा ने जीवन संपर्क परियोजना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में डेटा संरक्षण दिवस कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 28 जनवरी को। तो हाल ही में डेटा संरक्षण दिवस मनाया गया है 28 जनवरी ने। अब ये क्यों मनाया जाता है? तो डेटा को चोरी होने से कैसे बचाया जा सके इसके बारे में ही जागरूकता फैलाने के लिए ये हर साल 28 जनवरी को मनाया जाता है डेटा संरक्षण दिवस। तो 28 जनवरी ऑप्शन बी is correct. और 25 जनवरी को मनाया गया था राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे। और 24 जनवरी को दो इंपॉर्टेंट डे थे। 24 जनवरी को तो एक था राष्ट्रीय बालिका दिवस और एक था अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल में जॉर्ज फर्नांडिस का निधन हो गए हैं, वे कौन थे? तो ये पूर्व रक्षा मंत्री थे जॉर्ज फर्नांडिस और इन्हीं का ही अभी निधन हो गए हैं अट्ठासी वर्ष की उम्र में। यही है जॉर्ज फर्नांडिस और इनका अभी अट्ठासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। जब भारत के प्रधानमंत्री थे वीपी सिंह, उस टाइम पे ये रेल मंत्री भी रहे थे जॉर्ज फर्नांडिस और अभी इनका अट्ठासी वर्ष की उम्र में निधन हो गए हैं। ये पूर्व रक्षा मंत्री भी रहे हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में N Y T T S 2019 में बेस्ट इन शो में किस देश ने उत्कृष्टता पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है अपने देश भारत ने। तो अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट टर्म है N Y T T S. तो इसकी फुल फॉर्म है, फुल फॉर्म है N Y T T S की नेस the New York Times travel show. इसकी फुल फॉर्म है the New York Times travel show. तो इसकी फुल फॉर्म है और इसी में बेस्ट इन शो में उत्कृष्टता पुरस्कार जीता है इंडिया ने, भारत ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में किसने राजस्थान में चार राजमार्ग परियोजनाएं शुरू की है? तो ये की है नितिन गडकरी ने। यही है नितिन गडकरी और इन्होंने राजस्थान में चार राजमार्ग परियोजनाएं शुरू की है।
राजस्थान में बीकानेर ज़िले में की है तीन तो और एक की है नागौर ज़िले में की है। तो तीन राजमार्ग परियोजनाएँ तो बीकानेर में और एक नागौर ज़िले में शुरू की है नितिन गडकरी, यही है नितिन गडकरी। अब इन्होंने किया है राजस्थान में, तो राजस्थान को देख लेते हैं मैप में। ये रहा मैप में राजस्थान, और राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। और राजस्थान की कैपिटल है जयपुर। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और गवर्नर है कल्याण सिंह। तो ये भी याद रखना है। तो हाल ही में नितिन गडकरी ने राजस्थान में चार राजमार्ग परियोजनाएँ शुरू की हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में अमेरिका ने किस देश पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया है वेनेजुएला पर। तो हाल ही में अमेरिका ने वेनेजुएला पर प्रतिबंध लगा दिया है। इससे पहले इससे पहले वेनेजुएला ने अमेरिका से सभी राजनयिक संबंध तोड़े थे और अमेरिका के जो अधिकारी वेनेजुएला में रहते थे उनको बहत्तर घंटे में वेनेजुएला छोड़ने की चेतावनी भी दी थी वेनेजुएला ने। और अब अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है वेनेजुएला पर। अब वेनेजुएला पर लगाया है तो मैप में देखते हैं वेनेजुएला। ये रहा मैप में वेनेजुएला। वेनेजुएला की कैपिटल है कराकस, करेंसी है वेनेजुएला बोलीवर, प्रेसिडेंट है निकोलस मदुरो। तो ये भी याद रखना है। और अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है वर्तमान में? डोनाल्ड ट्रंप है। पैंतालीसवें नंबर के राष्ट्रपति है अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में भारत के पहले भौगोलिक स्टोर का उद्घाटन यानी जीआई स्टोर का, यहाँ पे भौगोलिक संकेत स्टोर है जीआई यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन स्टोर का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है सुरेश प्रभु में। सुरेश प्रभु हमारे वाणिज्य और उद्योग मंत्री है वर्तमान में। इन्होंने भारत के पहले जियोग्राफिकल इंडिकेशन स्टोर यानी भौगोलिक संकेत स्टोर का उद्घाटन किया है सुरेश प्रभु ने। यही है सुरेश प्रभु, और इन्होंने ये गोवा में किया है इसका उद्घाटन। भौगोलिक संकेत स्टोर, यहाँ पे संकेत भी लिखा हुआ है, भौगोलिक संकेत स्टोर का उद्घाटन सुरेश प्रभु ने किया है। अब ये क्या है गोवा में, तो मैप में देखते हैं गोवा को। गोवा की कैपिटल है पणजी, मुख्यमंत्री है मनोहर पर्रिकर और गवर्नर है मृदुला सिन्हा। और गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है 19 दिसंबर को, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से आज़ाद हुआ था, इसलिए गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है 19 दिसंबर को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में जीडीपीआर रेडीनेस में कौन सा देश छठे स्थान पर रहा है? तो इसमें रहा है भारत रहा है इसमें छठे स्थान पर, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. तो हाल ही में जीडीपीआर रेडीनेस में छठे स्थान पर आए भारत, ये सिस्को ने जारी किए हैं सी I S C O. अब ये जी डी पी आर क्या है, इसकी फुल फॉर्म है general data protection regulation. General data protection regulation readiness में भारत छठे स्थान पर रहा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में परीक्षा पे चर्चा 2.0 कहाँ आयोजित की गई है? तो ये आयोजित की गई है नई दिल्ली में। हाल ही में परीक्षा पे चर्चा 2.0 नई दिल्ली में आयोजित की गई है। अब ये है क्या, तो जब एग्जाम पास में आते हैं तो एग्जाम का डर भी आता है, तो स्टूडेंट्स के माइंड में जब एग्ज़ाम पास में आते हैं तो स्टूडेंट्स के माइंड में एग्ज़ाम का डर भी आता है। तो इसी डर को दूर करने के लिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने परीक्षा पे चर्चा 2.0 आयोजित की है नई दिल्ली में, और इसमें 2000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स ने भी पार्टिसिपेट किया है परीक्षा पे चर्चा 2.0। तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। अब देखते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। तो हाल ही में ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को Hindi word of the year चुना है? तो ये चुना था नारी शक्ति को। तो ये ऑप्शन बी इज करेक्ट था, नारी शक्ति। तो बहुत सारों ने इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिखा था, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में प्रवासी लाभांश प्रवासी लाभांश पेंशन योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो इसका करेक्ट आंसर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, जिससे कि आपका भी रिवीजन हो जाए। और ये क्वेश्चन आपके लिए आने वाले एग्जाम्स में करंट अफेयर की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को ध्यान से देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करें किसी भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सअप और फेसबुक ग्रुप में, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें जिससे कि आने वाले सारे वीडियो डायरेक्टली आप तक पहुंचे सबसे पहले, और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और इन क्वेश्चंस की पीडीएफ फाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। और अगर किसी भी क्वेश्चन से या कोई अन्य प्रॉब्लम हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें या मेरे व्हाट्सअप नंबर पर अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो। यही है व्हाट्सअप नंबर। तो, तो thanks all friends.